काउंटडाउन शुरू हो चुका है। आपको बता दें कि कुछ ही देर बाद हम नए साल में रहने वाले हैं। 2021 दस्तक देने वाला है और कुछ ही देर बाद हम नए साल का जश्न मनाने वाले हैं। बेशक नए साल का रौनक थोड़ा फीका जरूर पड़ सकता है, लेकिन आपको बता दें कि इस कोरोना महामारी में भी 100 लोगों से ज़्यादा की इजाज़त किसी भी जगह पर नहीं है। तो क्यों ना हम खुश रहें और अपनों के साथ घर में ही न्यू ईयर का जश्न मनाएं। विश्व भर में नया साल अनोखे ढंग से मनाया जाता है। कोरोना है तो क्या हुआ, आप इसे नए तरीके से मना सकते हैं। आप पौधे लगाएं, प्रकृति के लिए कुछ करें, घर के हर सदस्यों द्वारा एक पौधे लगवाएं। आप अपने दोस्तों के साथ हाउस पार्टी कर सकते हैं, परिवार के साथ समय बिता सकते हैं, घर वालों के साथ पिकनिक पे जा सकते हैं, उनके लिए कुछ सरप्राइज प्लान कर सकते हैं और उन्हें गिफ्ट दे सकते हैं। आपको बता दें कि कई बार हम व्यस्तता के कारण परिवार वालों को वक्त नहीं दे पाते हैं, तो यही वक्त है परिवार वालों के लिए और अपनों के लिए कुछ खास करने का। शोर शराबे और भीड़ भाड़ वाली जिंदगी से आप कोई बेहतर विकल्प तलाश रहे हैं तो आपको बता दें कि आपके लिए बाहर जाना बेहतर विकल्प होगा। भारत में कई ऐसे अनसुने डेस्टिनेशंस हैं जो आपके न्यू ईयर को खास बनाने वाले हैं, जिनके बारे में आपने भी नहीं सुना होगा। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं भारत के कुछ ऐसे ही डेस्टिनेशंस के बारे में जहां जाकर आपको प्रकृति का अनुभव होगा और दुनिया के शोरगुल और भीड़ भाड़ वाली जगहों से आपको रिलैक्स मिलेगा। तो आइए जानते हैं भारत के कुछ ऐसे ही अनसुने और खूबसूरत डेस्टिनेशंस के बारे में। नया साल तो विश्व भर और देश भर के कोने कोने में नए और अनोखे अंदाज में मनाया जाता है, लेकिन अगर आप भी अपने नए साल को यादगार मनाना चाहते हैं तो आपको बता दें कि नई गाइडलाइंस का पालन करते हुए नए साल को अनोखे अंदाज में मनाएं। हिंद भारत परिवार की ओर से आप सभी को नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। Happy new year to you all.
खबरों में बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और ये बेल आइकन जरूर दबाएं।